दोस्तों नमस्कार, मैं प्रवीण Prakritik Gaon से आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि FCR होता क्या है और FCR जो है कैसे बढ़ जाता है, इन चीज़ों के बारे में दोस्तों डिस्कस करेंगे। तो हमारा वीडियो दोस्तों लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों सबसे पहली चीज़ तो जानते हैं कि FCR होता क्या है। FCR का मतलब होता है feed conversion ratio. Feed conversion ratio इसको बोलते हैं, इसको शॉर्ट फॉर्म में FCR कहते हैं। FCR का मतलब क्या होता है दोस्तों कि जैसे आपकी मछली एक किलो तक होने में कितना खाना खाई है। सपोज करिए कि आपकी मछली एक किलो की जब होती है तो अगर 800 ग्राम खाना खाई है तो उसका जो है FCR होगा 0.8। अगर सपोज करिए आपकी मछली एक किलो तक बड़ा करने में अगर डेढ़ किलो वज़न का दाना खाई है तो उसका FCR हो जाएगा 1.5। और अगर सपोज करिए कि आपकी मछली एक किलो तक वज़न होने में एक किलो दाना खाई है, इसका मतलब कि उसका FCR 1 के बराबर होगा। तो दोस्तों अब आप लोगों के दिमाग में होगा एक क्वेश्चन कि FCR सर कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो दोस्तों बहुत ही बहुत ही छोटा सा एक फार्मूला है, बहुत छोटा सा सूत्र है कि the total weight of feed is divided by net production. मतलब जितना हमने अभी तक खाना खिलाया है उसको डिवाइड कर देंगे किससे, नेट प्रोडक्शन। अब नेट प्रोडक्शन कैसे निकालेंगे दोस्तों, final weight minus starting weight. मतलब कि अभी जैसे हमारे तालाब में एक किलो की मछलियां हैं और मैंने जो है दस ग्राम का बच्चा डाला था अपने तालाब में सपोज करिए, तो हमारा जो है नेट प्रोडक्शन होगा 990 ग्राम। तो हम जो है जितने आप मछलियों को खाना खिलाए हैं उसका टोटल वेट अपान 990 ग्राम कर देंगे तो हमारा इससे जो है FCR कैलकुलेट हो जाएगा। दोस्तों मछली पालन में अगर 1.2 से 1.35 तक अगर N C R F C R होता है तो इसका मतलब सही है। दोस्तों FCR का सीधा फंडा होता है आपके प्रॉफिट से। अगर आपका FCR कम लगता है इसका मतलब आपको प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है, और अगर FCR बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो इसका मतलब कि आपके प्रॉफिट में नुकसान हो जाएगा दोस्तों। इसीलिए FCR को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज करके चलना पड़ता है। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं कि ऐसी क्या गलती हम करते हैं जिससे हमारा FCR बढ़ जाता है। दोस्तों सबसे पहली चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हम मछली के तालाब में जितना एरिया होती है उतनी डेंसिटी जितनी होती है मछली डालने की, हम उससे ज़्यादा मछली डाल देते हैं। जैसे सपोज करिए हमारा आठ बिस्से या दस बिस्से का तालाब है, उसमें हमको जैसे सपोज करिए कि दस ही हज़ार मछली डालनी है, लेकिन हम क्या करेंगे पंद्रह हज़ार मछली डाल देंगे।
तो आपको जो है डेंसिटी का बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा कि हम जो मछली डाल रहे हैं, जिस साइज़ के तालाब में डाल रहे हैं, वो सही है कि नहीं, इन चीज़ों पे ज़रूर ध्यान देना चाहिए। मतलब कि दोस्तों ओवर स्टॉक नहीं करना है मछलियों को। हाँ, अगर आपके पास एरिएशन की सुविधा है तो थोड़ा बढ़ा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। दोस्तों दूसरा पॉइंट है कम दाना खिलाने से। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि कम दाना सर खिलाने से कैसे जो है मछली का FCR बढ़ेगा। दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि कम दाना खिलाने से भी FCR बढ़ता है। जैसे सपोज करिए कि आपने कम दाना खिलाया मछलियों को, तो आप सोचिए ज़रा कि मछलियों को जो इतनी एक्टिविटीज़ कर रही हैं, जो इधर से उधर तैर रही हैं, उसके लिए एनर्जी की ज़रूरत होगी, है ना दोस्तों। तो और दूसरी चीज़ की पाचक क्रिया के लिए मछली जो खाना खा रही है उसको पचाने में जो एनर्जी लगती है, तो मिनिमम एनर्जी की उसको ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो अगर आप कम दाना देते हैं तो जितनी भी एनर्जी मिलती है उन दानों से, वो सब सिर्फ ये सब बेसिक चीज़ों में लग जाती है। तो उसमें क्या होगा कि उनके बॉडी का वेट बढ़ेगा ही नहीं। तो जब बॉडी का वेट नहीं बढ़ेगा तो आपकी मछलियाँ बड़ी होगी ही नहीं, वज़न ही नहीं होंगी, तो इसलिए आपको घाटा हो जाएगा दोस्तों। तो इसीलिए कम दाना खिलाने से भी FCR जो है बढ़ जाता है। अगला पॉइंट है दोस्तों कि ओवर फीडिंग कराने से, मतलब कि आपको मछली को दाना ना तो कम खिलाना है ना तो ज़्यादा खिलाना है। अगर आप ज़्यादा दाना खिला देते हैं तो क्योंकि आपको मछली को जितना खाना खाना है, जितना भूख है उतना ही खाएंगी। अगर आप ज़्यादा दाने को फेंक देते हैं तो दाना जो है वेस्ट चला जाता है। तो दोस्तों ज़्यादा दाने खिलाने से भी FCR जो है बढ़ जाता है। दोस्तों अगली चीज़ क्या है, बीमारियां। अगर आपके मछली को बीमारियां भी हो जाती हैं तब भी जो है FCR बढ़ जाता है। जैसे आप सपोज करिए मछली आपकी बीमार हो गई, एक हफ्ते तक खाना ही नहीं खा रही है और आप जो है खाना फेंकते चले जा रहे हैं उसको, तो आपका जो खाना है वो तो वेस्ट जाएगा ही जाएगा। उसके बाद मछली जब अच्छा होने लगेगी तो जो है अपने मेंटेन करने के लिए अपना वेट जो है वो पहले खूब खींच के खाना खाएगी, तो जो है इससे भी FCR बढ़ जाता है। इसीलिए बीमारियों से दोस्तों हमेशा बचिए। अमोनिया और पीएच ये सब चीज़ें आप अपने पानी का हमेशा चेक करते रहिए। और दूसरी चीज़ पानी निकलवाते रहिए, जैसे उसमें अच्छा पानी एक बार डालिए और जो है दूसरे पंप से आप पानी निकलवाते रहिए तालाब में से। और जब भी जाल पड़े तो पोटेशियम परमैंगनेट का जो है यूज ज़रूर करिए दोस्तों। अगली चीज़ क्या है दोस्तों कि एक ही जगह से दाना खिलाना। आप मछली को कभी भी तालाब में एक ही जगह से दाना मत खिलाइए, क्योंकि उसमें बहुत सी एक्टिव मछलियाँ होती है जो पहले ही आके दाना ज़्यादा खा लेंगी और कुछ मछलियाँ जो सुस्त होती हैं वो जो है दाना नहीं खा पाएंगी। तो इसीलिए आप एक पॉइंट से नहीं बल्कि मल्टीपल पॉइंट से आप उनको दाना खिलाएं, जिससे आपका FCR बिल्कुल सही रहेगा। क्योंकि मछली, हर मछली विकास करेगी तो आपको जो है ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों तो दोस्तों ये सब चीज़ें अगर आप करते रहेंगे तो आपकी मछलियाँ बिल्कुल स्वस्थ रहेंगी और ये एक बात हमेशा ध्यान रखिए, जब भी आप प्यासी मछली की पालन कर रहे हैं तो दोस्तों आप ताज़ा पानी अपने तालाब में निरंतर चलाते रहें और दूसरे पंप से पानी हमेशा निकालते रहते हैं, जिसमें 90 परसेंट बीमारियाँ दूर रहेंगी और आपकी मछली स्वस्थ रहेंगी। तो दोस्तों आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। बने रहिए हमारे साथ। और दोस्तों अगर आप नए हों तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि छोटी-छोटी चीज़ें मैं आप तक पहुँचा सकूँ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।